बच्चों, पिछली बार हमने पाठ ग्यारह मीरा और बहन और बाघ में यहाँ तक पढ़ा था कि किस प्रकार बाघ ने गाँव में घुसकर एक गाय को मार दिया था। अब हम उससे आगे का पढ़ेंगे। गाँव के लोग गोपाल आश्रम गए और उन लोगों ने मीरा बहन को अपनी चिंता बताई, चिंता फिक्र। गाँव के लोगों ने अंत में तय किया कि बाघ को कैद कर लिया जाए। अंत आखिरी तय किया, निश्चित किया। उसे कैद करने के लिए उन्होंने एक पिंजरा बनाया। कैद बंदी बंदी बनाने के लिए एक पिंजरा बनाया गया। पिंजरे के अंदर एक बकरी बांधी। योजना यह थी कि बकरी का मिमियाना सुनकर बाघ पिंजरे की तरफ आएगा। पिंजरे का दरवाज़ा इस प्रकार खुला हुआ बनाया गया था कि बाघ के अंदर घुसते ही वह दरवाज़ा झटके से बंद हो जाए। तो लोगों ने बंदी बनाने की सोची बाघ को और इसके लिए एक ऐसा पिंजरा बनाया गया बच्चों, जिसका दरवाज़ा खुला रहता था जब तक कोई उसके अंदर दाखिल ना हो। जैसे ही कोई उसके अंदर दाखिल होगा, उसका दरवाज़ा झटके से यानी तुरंत बंद हो जाएगा। इसके लिए एक बकरी को उस पिंजरे में में बाँध दिया गया ताकि उस बकरी के मिमियाने की आवाज़ सुनकर बाघ पिंजरे की तरफ आ जाए। पिंजरे को ऐसी जगह पर रख दिया गया जहाँ बाघ अक्सर दिखाई देता था, अक्सर प्रायः जहाँ ज़्यादातर बाघ घूमता था वहीं पर ही पिंजरे को रखा गया। यह जगह मीरा बहन के गोपाल आश्रम से ज़्यादा दूर नहीं थी। रात बीती, सुबह की रोशनी होते ही लोग पिंजरा देखने निकल पड़े। रोशनी उजाला। उन्होंने दूर से देखा कि पिंजड़े का दरवाज़ा बंद है। वे यह सोचकर बहुत खुश हुए कि बाघ जरूर पिंजड़े में फंस गया होगा। जैसे ही सुबह हुई तो लोग पिंजरा देखने चले गए और पिंजरे को बंद देखकर तो लोगों ने सोचा पक्का बाघ जो है कैद हो गया, हमारी योजना सफल हो गई। लेकिन जब वे पिंजड़े के पास पहुँचे तो क्या देखते हैं, पिंजड़े में बाघ नहीं था और पिंजरे में तो बाघ ही नहीं था। जब वो पिंजरे के पास आए, लोग चकित थे, चकित हैरान, बाघ के अंदर गए बिना पिंजरा बंद कैसे हो गया।
लोग मीरा बहन के पास पहुँचे। लोगों ने सोचा कि गोपाल आश्रम पास में ही था, इसलिए शायद मीरा बहन को मालूम हो कि रात में क्या हुआ। पूछने पर मीरा बहन बोली, जब लोग ने देखा कि पिंजरा बंद है लेकिन बाघ नहीं है तो उन्होंने सोचा शायद ये घटना के बारे में मीरा बहन जानती हो, इसीलिए वे सब गोपाल आश्रम गए और उनसे प्रश्न किया कि आपको पता है कि बाघ है नहीं पिंजरे में और पिंजरे का दरवाज़ा बंद है। ऐसा पूछने पर मीरा बहन ने जवाब दिया, देखो भाई, मुझे नींद नहीं आ रही थी। मैं सोचती रही कि आखिर बाघ को धोखा देकर हम क्यों फंसाएँ, इसलिए मैं गई और पिंजरे का दरवाज़ा बंद कर आई। मीरा बहन ने कहा कि मुझे जानवर को धोखा देना भी गवारा नहीं है। उन्हें ऐसे लगा कि अगर हम बकरी को बाँध कर लालच देकर बाघ को फंसा रही हैं तो ये तो बाघ को धोखा देना हो गया, यह मुझसे सहन नहीं हुआ, इसीलिए मैं गई और पिंजरे का दरवाज़ा बंद कर दिया ताकि हम बाघ को भी धोखे से न मारे। आशा करती हूँ आपको ये पाठ अच्छे से समझ में आ गया होगा। धन्यवाद।